Hello friends, good morning, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने चैनल one day examtarget पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सभी की मॉर्निंग छः बजे वाली करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो आप लोग जल्दी जल्दी से आइए, क्लास को ज्वाइन कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेकर के आए हैं आप सभी के लिए, तो जल्दी से क्लास को ज्वाइन कीजिए। जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, फटाफट से वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करेंगे। और आप सभी की वैकेंसी आप लोग देखिएगा जल्द आएगी और बहुत ही जल्द भरी जाएगी। तो जैसे ही उनहत्तर हज़ार ये कंप्लीट हो जाता है, आप लोगों की वैकेंसी आने में टाइम नहीं लगेगा। तो अपनी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग करते रहिए, डिटेल में करते रहिए, टेक्स्ट बुक का सहारा लीजिए और पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा की जारी ताज़ा रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प यहाँ पर कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है ए, एक सौ आठवें नंबर पर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फीफा ने एक रैंकिंग जारी की है जिसमें भारत को एक सौ आठवें स्थान पर रखा गया है। इस सूची में पहले स्थान पर कौन है? आपके मन में तुरंत क्वेश्चन आया होगा, भारत अगर एक सौ आठवें स्थान पर है तो इस सूची में पहले स्थान पर कौन है? तो यहाँ पर तो आप जानिए यहाँ पर पहले स्थान पर कौन है? बेल्जियम है। कौन है? बेल्जियम। दूसरे स्थान पर इस रैंकिंग में दूसरा स्थान विश्व चैंपियन फ्रांस को मिला है। किसे मिला है? फ्रांस को। तीसरा स्थान किसे मिला है? ब्राजील को। क्लियर है? और इंडिया को मिला है एक सौ आठवां स्थान। और ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? फ्रांस के पेरिस में। इसके प्रेसिडेंट कौन है? Gianni Infantino. Gianni Infantino. Clear है? हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में। और कहाँ पर इसकी स्थापना हुई? फ्रांस में, फ्रांस के पेरिस में मेनली। प्रेसिडेंट गियानी इन्फेंटिनो है। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने महिलाओं के लिए स्त्री कार्यक्रम की शुरुआत की? तो विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी, हैदराबाद राज्य की पुलिस ने एक कार्यक्रम शुरू किया महिलाओं के लिए, उसका नाम क्या है? स्त्री। इसका फुल फॉर्म यहाँ पर देखिए, she triumphs through respect, equality and empowerment. Triumph, S से सी, टी से ट्रायम्फ, आर से यहाँ पर थ्रू रिस्पेक्ट, ई से इक्वालिटी एंड सेकेंड ई से एम्पावरमेंट। तो ये है इसका फुल फॉर्म। ठीक है, तो हैदराबाद सिटी पुलिस ने हैदराबाद सिटी सिक्योरिटी काउंसिल के साथ मिलकर घरेलू हिंसा और दुर्व्यवहार के शिकार महिलाओं की सहायता करने और उन्हें सशक्त बनाने के लिए she triumphs through respect, equality and empowerment, S T R E E, ये कार्यक्रम शुरू किया। She triumph through respect, equality and empowerment, ध्यान दीजिएगा ये है। और इस कार्यक्रम के बारे में आपको थोड़ा सा बता देते हैं। ये कार्यक्रम महिलाओं के बचाव और सुरक्षा से संबंधित मुद्दों से निपटने के लिए सभी महिलाओं को एक साथ जोड़ने और पुलिस के साथ काम करने के लिए एक साझा मंच प्रदान करेगा। और इसका मेन उद्देश्य क्या है? महिलाओं को उनके अधिकारों, हक, कानून के बारे में उन्हें जागरूकता, उनमें जागरूकता बढ़ाना और महिलाओं की सुरक्षा, समानता और सशक्तिकरण सुनिश्चित करने के लिए एक साझे नेटवर्क की स्थापना की गई है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। और यहाँ पर बात अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हाल ही में किस सरकार ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की? तो विकल्प यहाँ पर कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है बी, उत्तर प्रदेश सरकार ने। ऑप्शन बी सही हो जाता है, उत्तर प्रदेश सरकार ने, यूपी सरकार ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की। ये योजना कब शुरू की गई? ये योजना अंतर्राष्ट्रीय बाल श्रम निषेध दिवस के अवसर पर शुरू की गई। अब आपको कमेंट करके बताना है अंतर्राष्ट्रीय बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है। तो ये आप लोगों का काम है, तो ये मेहनत से सर्च करके अच्छे तरीके से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, एक बार जल्दी जल्दी से आप सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए। अब इस योजना का लाभ क्या होगा? बाल श्रमिक विद्या योजना, इस योजना के तहत सरकार जो चयन किए गए लड़के और लड़कियां होंगी उनको कितने रुपए देगी? लड़कों को देगी एक हज़ार रुपये और लड़कियों को बारह सौ, एक हज़ार दो सौ रुपये की मासिक वित्तीय सहायता ये गवर्नमेंट, यूपी गवर्नमेंट प्रदान करेगी। यदि ये बच्चे कक्षा आठ, नौ और दस पास कर लेते हैं तो उन्हें प्रत्येक कक्षा को पास करने पर छः हज़ार रुपये की एक्स्ट्रा राशि प्रदान की जाएगी। ठीक है, और यहाँ पर आप जानिए इस योजना के तहत राज्य में पचहत्तर, सॉरी, फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन, सत्तावन जिलों के कुल कितने बच्चों को, दो हज़ार बच्चों को बाल श्रम विद्या योजना के पहले चरण से लाभ मिलेगा। इसके अलावा इन परिवारों के, इन बच्चों के परिवारों को केंद्र और राज्य सरकार की सभी योजनाओं का लाभ भी मिलेगा। ये नहीं कि ये मिल रहा है तो और योजना का लाभ नहीं मिलेगा। इसके बारे में डिटेल योजना के बारे में बताने का ये मतलब है आप लोगों के लिए उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कोई भी चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम होगा कंडक्ट करवाया जाएगा किसके द्वारा, यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। तो यू तो इसीलिए हमें उत्तर प्रदेश से रिलेटेड सभी योजनाओं, जितने भी करंट अफेयर हैं, जी के जी एस सब कुछ कवर कर लेना, बहुत ही डिटेल में जानना है। यहाँ से क्वेश्चन आपका ज़रूर पूछा जाता है। तो यहाँ पर बात आ जाती है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी जान लेते हैं। चलिए देखते हैं।
अब यहाँ पे मैप में डिटेल में देखेंगे किन किन राज्यों की सीमाएं उत्तर प्रदेश से लगी हुई हैं। अब यहाँ पे आप लोग डिटेल में देखिए, साथ साथ में मैप तैयार रखना आपको बहुत ज़रूरी है। ये देखिए आपका उत्तर प्रदेश हो गया, यूपी, इसके उत्तर में यहाँ पे देखिए ये हो गया उत्तराखंड और ये हो गया हिमाचल प्रदेश और इससे सटा हुआ यहाँ पे देखिए हरियाणा है और ये रहा राजस्थान और यहीं पे आपका ये देखिए ये वाला पोर्शन जो है ये है दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश और ये रहा आपका मध्य प्रदेश और ये है छत्तीसगढ़ और ये है आपका झारखंड और ये है बिहार। तो इस तरीके से पूरे मिलाकर के आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश और साथ में एक देश उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है। देश यहाँ पे नेपाल है, एक सीमावर्ती देश है। ये कौन सा है? नेपाल है। तो ये सीमावर्ती प्रदेश और देश की बात हो गई। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है, सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश का? तो आपका आंसर सही होगा सोनभद्र जिला सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जिला है सोनभद्र। उत्तर प्रदेश में ही आपका कुंभ मेला लगता है, कहाँ पर? प्रयागराज में। बटेश्वर मेला कहाँ पर लगता है? आगरा में। नौचंदी मेला मेरठ में। देवा शरीफ मेला बाराबंकी में। देवी पाटन मेला कहाँ पर? बलरामपुर में। गंगा महोत्सव वाराणसी में। परिक्रमा मेला अयोध्या में। रामायण मेला चित्रकूट में। कैलाश मेला आगरा में। शाकंभरी मेला सहारनपुर में। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? पलाश है। राजकीय वृक्ष अशोक, जिसे स्थानीय भाषा में सीता अशोक के रूप में भी लोग जानते हैं। और राजकीय पशु क्या है? राजकीय पशु बारहसिंघा है। राजकीय पक्षी सारस या क्रौंच है। और राजकीय खेल क्या है यहाँ पे? हॉकी है। अभी हाल ही में करंट में अच्छा उत्तर प्रदेश सरकार ने 2020-21 के लिए उत्तर प्रदेश के लिए कितना बजट जारी किया? तो पाँच लाख पाँच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश सरकार ने 2020-21 का उत्तर प्रदेश के लिए बजट जारी किया। यहीं पर उत्तर प्रदेश में ही किस जिले में? कुशीनगर जिले में देश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की अभी हाल ही में नींव रखी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उत्तर प्रदेश सरकार ने कौशल विकास के लिए अभी तीन योजनाएं लॉन्च की। कौन-कौन सी? पहली है कौशल सतरंग योजना, दूसरी है युवा हब योजना, तीसरी है युवा प्रशिक्षुता योजना।
और हाल ही में डिफेंस एक्सपो का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में हुआ, किस जगह पर? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। और जानवरों की याद में उत्तर प्रदेश में ही भारत का पहला युद्ध मेमोरियल खोला गया, किस जिले में? तो ये मेरठ जिले में खोला गया। और ग्रेटर नोएडा में, उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में देश की पहली पुलिस यूनिवर्सिटी खोली गई। और अभी आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और बताते हैं, नीति आयोग की एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की सूची जारी की गई, आकांक्षी जिला कार्यक्रम की सूची जारी की गई, तो उसमें उत्तर प्रदेश का चंदौली जिला, कौन सा जिला? चंदौली जिला पहले स्थान पर रहा। और ये जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ये कब लॉन्च किया गया था? जनवरी 2018 में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? देश के सबसे पिछले जिलों में विकास करना है। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड, आप सभी को जानना चाहिए। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा संयुक्त साइंस कम्युनिकेशन फोरम का गठन किया गया? किसके द्वारा संयुक्त साइंस कम्युनिकेशन फोरम का गठन किया गया? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है बी, डी एस टी के द्वारा। विज्ञान संचार संस्थानों और एजेंसियों के बीच आपसी बातचीत, सहयोग और समन्वय को सुविधाजनक बनाने के लिए संयुक्त साइंस कम्युनिकेशन फोरम का गठन किया गया। किसके द्वारा? D S T, department of science and technology. T से डिपार्टमेंट ऑफ, एस से साइंस, टी से टेक्नोलॉजी, तो department of science and technology, D से डिपार्टमेंट, एस से साइंस, टी से टेक्नोलॉजी। और साइंस कम्युनिकेशन फोरम को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा गठित किया गया है। और इसे सहायता कौन प्रदान करेगा? तो इस फोरम को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के राष्ट्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद, प्रौद्योगिकी संचार परिषद यानी कि national council for science and technology communication का सचिवालय इसे सहायता प्रदान करेगा। अगले क्वेश्चन पर चलने से पहले हम ये जानते हैं, ये जो संयुक्त साइंस कम्युनिकेशन फोरम है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो जो डीएसटी के द्वारा ये फोरम बनाया गया है, ये क्या काम करेगा? ये फोरम मेनली विभिन्न संस्थानों में फैले विज्ञान संचार प्रयासों को एक साथ करेगा, एकीकृत करेगा और साथ ही साथ ये फोरम विभिन्न संस्थानों के विज्ञान संचार प्रयासों को एक साथ लाएगा। जो विभिन्न संस्थानों में जो प्रयास किए जा रहे हैं उसको एक साथ लाएगा और व्यापक स्तर पर एक आम नीति और जो सबसे उपयुक्त होगा उसे अपनाया जाएगा।
ठीक है, क्वेश्चन है, हाल ही में आईआईटी गुवाहाटी के छात्रों ने कौन सा मोबाइल ऐप विकसित किया? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है ए फ्लाइजी। गुवाहाटी के IIT Indian Institute of Technology भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान आप आराम से अच्छे तरीके से और बिना कांटेक्ट के हवाई यात्रा कर सके, इसके लिए ये फ्लाइजी एप्लीकेशन विकसित किया गया है। और ये जो एप्लीकेशन है इसको International Air Transport Association, International Air Transport Association के नियमों के अनुसार बनाया गया। अब यहाँ पर बात आ जाती है A I A T A, International Air Transport Association, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? कनाडा के मॉन्ट्रियल में। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? 19 अप्रैल 1945 को। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए अनन्या फार्मूलेशन तैयार किया? अनन्या फार्मूलेशन किसने तैयार किया? तो विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है ए डी I A T ने, Defence Institute of Advance Technology. D से डिफेंस लिख देते हैं, defence, defence institute of institute of, यहाँ पर लिखिए advanced, advanced technology, L O G Y. ये क्या है? ये जल आधारित कीटाणुनाशक स्प्रे है, मतलब ये लिक्विड फॉर्म में है, कीटाणुनाशक ये स्प्रे छिड़काव होगा। इस स्प्रे का इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति, आम आदमी से लेकर हेल्थ केयर वर्कर तक सभी के लिए ये है, यानी कि सभी यूज कर सकते हैं। इस स्प्रे का उपयोग में क्या होगा, जो मास्क लगाया होगा, पीपीई, अस्पताल के लिनन, साथ ही जितने भी दूसरे सतह होंगे, चिकित्सा उपकरण, ये सारी जगहों पर इसका छिड़काव किया जा सकता है, स्प्रे किया जा सकता है। ठीक है, और ये जो फार्मूलेशन है, कपड़े, प्लास्टिक और धातु की वस्तुओं पर बहुत ही अच्छे ढंग से ये काम करता है और मनुष्यों के लिए इसकी जो विषाक्तता है, जो मतलब विष, ये इससे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा, ये कोई भी विष नहीं उत्पन्न करेगा। ठीक है, और यहाँ पर बात आ जाती है डी I A T की, तो इसके वाइस चांसलर कुलपति कौन है? सी पी राम नारायण है। और डी I A T का मुख्यालय कहाँ पर है? पुणे, महाराष्ट्र में है। ठीक है, चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। हाल ही में भारत में एशियाई शेरों की आबादी में कितने परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई? विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है बी, उनतीस परसेंट। भारत में एशियाई शेरों की आबादी में उनतीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई।
एशियाई शेरों की संख्या साल 2015 में कितनी थी? 2015 में 523 थी। 2020 में कितनी हो गई है? 674। ये आबादी शेरों में 29 परसेंट की वृद्धि को दर्शाता है। ये एशियाई शेर कहाँ पर पाए जाते हैं? एशियाई शेर कहाँ पर पाए जाते हैं? गुजरात में, वो भी पश्चिमी गुजरात में जो गिर अभ्यारण्य है वहाँ पर पाए जाते हैं। तो बात आ जाती है यहाँ पर गुजरात की, तो गुजरात के बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट जानते चलते हैं, तो चलिए देख लेते हैं।
यहाँ पे देखिए मैप में गुजरात की स्थिति। गुजरात ये देखिए, जितने राज्य हम देखेंगे साथ साथ में राजधानी भी कवर करते चलेंगे। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। गुजरात से सटा हुआ राज्य राजस्थान, इसकी राजधानी जयपुर। दूसरा सटा हुआ राज्य यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश, जिसकी राजधानी है भोपाल। तीसरा राज्य जो इससे सटा हुआ है महाराष्ट्र है, इसकी राजधानी है मुंबई। और साथ साथ में यहाँ पे देखिए गुजरात से सटा हुआ एक देश है, सीमा, इसकी सीमा से लगा हुआ एक देश है, इसका नाम क्या है आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते चलते हैं। गुजरात की राजधानी गांधीनगर अभी आप लोगों ने यहाँ पे देखा। सबसे बड़ा शहर गुजरात का है अहमदाबाद, इसमें जिले कुल 33 हैं। राजभाषा यहाँ की गुजराती है और इसका गठन कब हुआ? 1 मई 1960 को। बात कर लेते हैं सरकार की, तो राज्यपाल वर्तमान में कौन है? आचार्य देवव्रत हैं। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी जी हैं। विधानसभा की सीटें एक सौ बयासी, राज्यसभा में 11, लोकसभा में 26 है। और यहाँ पे आ जाते हैं, जानते हैं राजकीय पशु के बारे में, तो एशियाई शेर यहाँ का राजकीय पशु है। और यहीं पे गिर वन्य जीव अभ्यारण्य पाया जाता है, जो एशिया में सिंहों का एकमात्र निवास स्थान है, इसी के कारण ये फेमस है। और आपके एग्जाम में यहाँ से खूब क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि कहाँ पर है? गुजरात में। राजकीय पुष्प यहाँ पे कौन सा है? गेंदा है। राजकीय वृक्ष आम है। राजकीय पक्षी ग्रेटर फ्लेमिंगो, जिसे हिंदी में राजहंस कहते हैं। अभी हाल ही में न्यूज में था, गुजरात ने देश भर में सोलर रूफ टॉप प्लांट में प्रथम स्थान हासिल किया। सोलर रूफ टॉप, सूर्य की ऊर्जा ग्रहण करके उसे अलग-अलग कामों में यूज करना, तो सोलर रूफ, छतों के ऊपर सोलर सिस्टम लगवाया गया, तो इसमें गुजरात ने प्रथम स्थान हासिल किया। और दूसरे नंबर पे आप लोग जानते रहिए महाराष्ट्र है, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के किस राज्य में मंगल ग्रह जैसी सतह मिली है, तो आपका उत्तर होगा गुजरात में। गुजरात में ही कांडला बंदरगाह है, जिसका नाम अब बदल करके क्या रख दिया गया है? दीनदयाल, दीनदयाल बंदरगाह। और गिर राष्ट्रीय उद्यान भी अभी मैंने आपको बताया है कहाँ पर है, गुजरात में ही है। और गुजरात में ही, और भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य भी कौन सा है? गुजरात ही है। इसकी जो तटरेखा है, मतलब इसकी जो राज्य की रेखा है, वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे देखिए समुद्र से लग रही है, ये देखिए ये वाला भाग, ठीक। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए यहाँ पे देखिए।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा जगन्नाड चेडोडू योजना शुरू की गई? जगन्नाड चेडुडू योजना। ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है ए, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा कोविड 19 महामारी के कारण अपनी आजीविका जुटाने में असमर्थ ट्रेलर्स, नाई और वॉशरमैन को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए ये योजना शुरू की गई। ध्यान दीजिएगा, इस योजना से लाभ किसको किसको मिलेगा? इस योजना के अंतर्गत 60 वर्ष से कम आयु के लगभग दो लाख सैंतालीस हजार अभ्यर्थियों को दस हजार रुपये की एक बार में वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर बात आ जाती है आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? वाई एस जगनमोहन रेड्डी। राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। चलते हैं सुपर फास्ट रिवीजन की तरफ, सुपर फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा की जारी ताज़ा रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सही हो जाता है एक सौ आठवें स्थान पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस ने महिलाओं के लिए स्त्री कार्यक्रम की शुरुआत की? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है सी, हैदराबाद राज्य की पुलिस ने महिलाओं के लिए ये कार्यक्रम शुरू किया। इसका फुल फॉर्म है C triumph through respect, equality and empowerment. Next question है, हाल ही में किस सरकार ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता बी, अपना उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल ही में किसके द्वारा संयुक्त साइंस कम्युनिकेशन फोरम का गठन किया गया? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है बी, डी एस टी के द्वारा। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में आईआईटी गुवाहाटी के छात्रों ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया? ऑप्शन ए, फ्लाइजी। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए अनन्या फॉर्मुलेशन तैयार किया? विकल्प सही हो जाता है यहाँ पर A, D I A T. Next हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में एशियाई शेरों की आबादी में कितने परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई? तो विकल्प बी सही हो जाता है 29%। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के द्वारा जगन्नाथ चेडुडू योजना शुरू की गई? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है कौन सा? अभी मैंने आपको बताया आंध्र प्रदेश।
तो यहाँ पर आज का करंट अफेयर कंप्लीट हो जाता है। करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। हम रिवीजन करवाते रहेंगे और आप लोग साथ साथ में अपना टेस्ट भी लेते रहिए कि आप लोगों की तैयारी कितनी है। क्वेश्चन है, हाल ही में सहकार मित्र योजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन ए नरेंद्र सिंह तोमर। हाल ही में छात्रावासों के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बना है कौन सा? ऑप्शन बी सही हो जाता है, ओडिशा। और साथ साथ में ये भी आप लोग जानते रहिए, कल मैंने ये क्वेश्चन पूछा था और इसका ये सही जवाब है उड़ीसा। आप लोगों ने हंड्रेड परसेंट सही रिप्लाई की थी, तो आप सभी लोग बधाई के पात्र हैं, आपको बहुत बहुत बधाई। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, हाल ही में पूरी तरह से डिजिटल होने वाला बना निर्माण क्षेत्र का पहला संगठन, तो कौन सा? Option B N H A I. Next है, दिव्यांग आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धाओं का दर्जा किस राज्य सरकार ने दिया? Option B MP, Madhya Pradesh सरकार ने। क्वेश्चन है, हाल ही में उर्दू के जाने माने लेखक एवं कवि का निधन हुआ, उनका नाम क्या है? विकल्प सी सही हो जाता है, गुलजार देहलवी। अभी कल अपने बॉलीवुड अभिनेता, क्या बताऊं, उनको अगर एक एडजेक्टिव से आप संबोधित करेंगे, अभिनेता कहें तो बस पर्याप्त नहीं होगा। ऑलराउंडर, बहुत ही पसंदीदा अभिनेता, बहुत ही पसंदीदा, जो अपने पैर पर खड़ा होकर के यहाँ तक पहुँचा है, यानी कि अपने बल पर, तो उनको भावभीनी श्रद्धांजलि। हम लोग बहुत मिस करेंगे। उनकी हर एक मूवी बहुत ही अच्छी थी, मुझे बहुत पसंद थी। एक फेवरेट एक्टर में शामिल हैं ये सुशांत सिंह राजपूत। हम सभी मिलकर आपको भावभीनी श्रद्धांजलि देते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड फूड अवार्ड 2020 का अवार्ड किसने जीता? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है ये रतन लाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन ए 13 जून को। तो यहाँ पर कल के क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाते हैं। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल है, इसका रिप्लाई आपको करना है, पूरा डिटेल में आप रिप्लाई करेंगे। किस सरकार ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की? विकल्प आप सभी के सामने, आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में फटाफट से रिप्लाई करेंगे। और हमेशा की तरह आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर बिल्कुल भी करना ना भूलें, मतलब ज़रूर कीजिए, कम से कम ज़्यादा नहीं, अपने एक दोस्तों में, एक दोस्त में ज़रूर शेयर कीजिए, फेसबुक पेज पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़रूर शेयर कीजिए। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। और ये ध्यान में रखिए, आप लोगों की वैकेंसी बहुत जल्द होगी, उनहत्तर हज़ार जैसे कंप्लीट होगी, आप देखना कुछ भी काम नहीं रुकेगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Good bye and take care, thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद।